नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं मन filter में आपका स्वागत करता है नए वीडियो के साथ। आप इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करेंगे, आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द पहुँच जाए, ठीक है। तो सबसे पहले प्रश्न को आप देख लीजिए। प्रश्न में लिखा हुआ है कि किसी आयत का क्षेत्रफल एक सौ छप्पन वर्ग सेंटीमीटर है, यदि उसकी लंबाई तेरह सेंटीमीटर है तो चौड़ाई तथा परिमाप ज्ञात कीजिए, ठीक है। प्रश्न को आप यहाँ पे सबसे पहले जो दिया हुआ उसको आप लिख लेते हैं, उसके बाद हल करते हैं। जो दिया हुआ उसको आप सबसे पहले लिख लेंगे। दिया है आपको यहाँ पे दिया है आयत का क्षेत्रफल, जो दिया हुआ उसको लिख लेंगे हम। आयत का क्षेत्रफल कितना है, एक सौ छप्पन वर्ग सेंटीमीटर। वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर कहने का मतलब वही हुआ जो सेंटीमीटर स्क्वायर आप लिखते हैं, ठीक है, उसी को लिखते चले आइए। एक और इसमें दिया हुआ है आयत का लंबाई दिया हुआ है, आयत का लंबाई दिया हुआ आपका तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या ज्ञात करना है तो आयत का चौड़ाई, उसके बाद क्या परिमाप। यदि आप आयत का परिमाप ज्ञात करते हैं तो आयत के परिमाप के लिए आपको लंबाई और चौड़ाई दोनों होना आवश्यक है, जो आपके पास नहीं है। आपके पास सिर्फ क्या है तो लंबाई है, आपको चौड़ाई ज्ञात करना है। तो यहाँ से चौड़ाई ज्ञात कर लेंगे। कैसे, आप देख रहे हैं कि इसमें क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है, तो क्षेत्रफल तो आपको दिया हुआ है। जब क्षेत्रफल दिया हुआ रहता है तो उसका लंबाई ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला आपके पास यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप ज्ञात कर लेंगे कैसे, आयत का चौड़ाई ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। चौड़ाई, आयत का चौड़ाई बराबर क्या हो जाएगा फार्मूला आपके पास, पांचवा फार्मूला जो लिखा हुआ है क्षेत्रफल बटा लंबाई, यहां से आप निकाल लेंगे। लिखेंगे फार्मूला में क्षेत्रफल बटा में लंबाई, ठीक है। यहां से क्षेत्रफल आपका कितना दिया हुआ है, एक सौ छप्पन बटा में लंबाई कितना है तेरह। आप तेरह से इसको काट लेंगे, काटने के बाद आपका आएगा एक सौ, सॉरी काटेंगे इसको तो कितना आएगा बारह सेंटीमीटर। तेरह कम तेरह, यहाँ से दो बच गया, दो छः छब्बीस हो गया, तो छब्बीस को काटेंगे तेरह से दो बार में छप, सॉरी यहाँ बारह बार में कट जाएगा एक सौ छप्पन, ठीक है। अब आपको क्या ज्ञात करना है, अब आपको ज्ञात करना है आयत का परिमाप, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे पुनः, पुनः आयत का परिमाप बराबर, फार्मूला लगा देंगे आयत का परिमाप का। तो आयत का परिमाप का फार्मूला होता है two into L plus B. Two formula में आपका है एल, देखिए एल आपको दिया हुआ था लंबाई कितना तेरह सेंटीमीटर प्लस बी चौड़ाई, चौड़ाई अभी आप ज्ञात किए हैं कितना बारह सेंटीमीटर। यहाँ से आपका हो जाएगा टू इंटू बारह और तेरह को जोड़ते हैं तो कितना पच्चीस होता है, पच्चीस में दो सौ गुना करते हैं कितना हो जाएगा पच्चीस दूना का पचास सेंटीमीटर, ठीक है। अब चलते हैं इसी प्रकार के एक और प्रश्न लेकर के आए हैं।
तो चलिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न।
दूसरा प्रश्न में लिखा हुआ है कि किसी आयत का क्षेत्रफल अस्सी वर्ग सेंटीमीटर है, यदि उसकी लंबाई सोलह सेंटीमीटर है तो चौड़ाई तथा परिमाप ज्ञात कीजिए, ठीक है। बहुत अच्छा प्रश्न है।
इसको मैं सेम वही काम करना है जो सबसे पहले आपको दिया हुआ है उसको आप लिख लेंगे, ठीक है। दिया है आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है आप देख रहे हैं यहाँ पे 80 वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर स्क्वायर। एक चीज और दिया हुआ है, आयत का लंबाई दिया हुआ है, आयत का लंबाई दिया हुआ है कितना है, 16 सेंटीमीटर है। आपको ज्ञात क्या करना है, चौड़ाई और परिमाप ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले चौड़ाई ज्ञात करने के लिए आप इस फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे। क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो आयत का चौड़ाई बराबर फार्मूला क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल बटा लंबाई। क्षेत्रफल आप देखेंगे आपको कितना दिया हुआ है 80 और लंबाई आपका 16। आप इसे काट देंगे 5 बार में कट जाएगा, यानी कि आपका जो चौड़ाई है वो कितना आ गया 5 सेंटीमीटर। अब यहाँ से आप क्या कर लेंगे, चौड़ाई आ गया, लंबाई आ गया, तो यहाँ से आप आयत का परिमाप निकाल सकते हैं। पुनः आयत का परिमाप बराबर फार्मूला क्या हो जाएगा, two into L plus B. Two तो आपको फार्मूला में रहता है, एल, एल आपको दिया हुआ है 16 प्लस बी चौड़ाई अभी आप ज्ञात किए हैं 5, ये आपका हो जाएगा टू इंटू सोलह और पाँच इक्कीस। जब इक्कीस को दूसरे गुना करते हैं तो आपको आ जाता है कितना, बयालीस सेंटीमीटर। और यही आपका क्या हो गया बच्चों, आंसर हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार का और भी मैथ का प्रश्न देखने के लिए बने रहिए आपका अपना चैनल math_filter से। तब तक के लिए Jay Hind.